Hello guys, how are you? I hope you all are good. आज की क्लास में गाइज हम बात करेंगे जो हमारे jonathan swift रहते हैं, रेस्टोरेशन पीरियड से बिलोंग करते हैं, जो कंटेम्पोरेरीज रहे हैं, अलेक्जेंडर पोप के रहे हैं या फिर हम कह सकते हैं कि थॉमस गे के रहे हैं। तो इनके बारे में हम डिटेल डिस्कस करेंगे और इसके साथ साथ इनके जो मेजर वर्क रहते हैं उनको भी वन बाय वन डिस्कस करेंगे। और गाइज इससे पहले वाली क्लास में मैंने आपको इन्हीं की गुलिवर जो ट्रेवल्स है, gullivers_Travels, उसको डिस्कस किया था, उसकी समरी को डिटेल डिस्कस किया था। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है हमारे इंग्लिश लिटरेचर की सीरीज़ में। ये किसी भी, चाहे हमारा Htet हो या फिर हम कह सकते हैं कि DSSSB, KVS, NVS, जो भी हमारे टीचिंग एग्जाम है उनसे रिलेट करता है। तो इसको देखने के लिए और डिटेल जानने के लिए मेरे साथ बने रहिए। Now starts. इनसे पहले, इनके वर्क से पहले हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे इनकी लाइफ के बारे में। तो गाइस इनका जो जन्म हुआ था वो कब हुआ था? 1667 में इनका बर्थ हुआ था। कहाँ पे हुआ था? आयरलैंड में हुआ था। ठीक है, ये क्या थे? जो आयरिश पोइट और राइटर माने जाते हैं। ओके गाइज, और इनकी जो डेथ हुई थी वो कब हुई थी? 1745, नियर अबाउट 1880 ईयर्स की एज में इनकी डेथ हुई थी, अटैक आने से हुई थी। ओके गाइज, अब हम देखते हैं कि jonathan swift हैं, बेसिकली ये क्या रहे हैं, एक राइटर रहे हैं, इसके साथ साथ पोइट भी रहे हैं, पेम्पलेटियर भी रहे हैं और सटायरिस्ट भी रहे हैं। ओके गाइज, इन्होंने अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा सटायर लिखे हैं क्योंकि ये बेसिकली इन्फ्लुएंस थे होरेस से, जो महान राइटर रहे हैं, जिनके नाम से जो सटायर है वो भी किया जाता है। दूसरा है जुवेनल से, जुवेनल, इन दोनों से ये काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर रहे हैं, इन्फ्लुएंस रहे हैं और इन्हीं से प्रेरित होकर इन्होंने जो अपनी क्रिएशन है उनमें किसको ऐड किया है, इन्हीं होरासियन सटायर को ऐड किया है और इसके साथ साथ जुवेनल सटायर को भी ऐड किया है। और एक ये इन्फ्लुएंस रहे हैं रस्किन बॉन्ड से, रस्किन बॉन्ड, इनसे भी ये काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस रहे हैं गाइज। तो ये तो हमने की इनके पर्सनल बात की। अब हम बात करते हैं कि जो ये राइटर रहे हैं ये किस प्रकार के रहे हैं। इन्होंने कंटेम्प्रेरी सोसाइटी के ऊपर भी बहुत ज़्यादा लिखा है, उसके साथ साथ इन्होंने जो अटैक किया है कि जो मॉडर्न सोसाइटी है और जो एंशियंट एज था उनके बारे में काफ़ी कुछ लिखा है। अपनी काफ़ी जो इनकी क्रिएशन रही है उनमें इन दोनों के बारे में भी काफ़ी डिटेल डिस्कस किया है। ये इसका जो एग्जाम्पल बनता है वो बनता है ए battle of books. इसमें इन्होंने बेसिकली मॉडर्न और एंशियंट जो टाइम पीरियड है या हम कह सकते हैं राइट रहे हैं उनके बारे में लिखा है, ठीक है, इस बुक में। तो अब आगे बात करते हैं हम कि बिफोर राइटर, राइटर बनने से पहले ये क्या थे? तो राइटर बनने से पहले गाइज ये थे एक क्लर्क थे, एक क्लर्गी मैन थे, चर्च में काम करते थे। फिर उसके बाद इन्होंने क्या किया, टोरी जो पार्टी थी, टोरी जो गवर्नमेंट थी उसको ज्वाइन कर लिया था। टोरी पार्टी में पार्टिसिपेट करने से पहले ये क्या थे, क्लर्गी मैन थे। अब हम क्या करेंगे, इनके वन बाय वन सब जो मेजर वर्क रहते हैं उनके बारे में डिस्कस करते हैं। तो जो फर्स्ट वर्क मैंने यहाँ सीक्वेंस में ही लिखा है, क्योंकि कई बार ये भी क्वेश्चन पुट किया जाता है कि इनकी जो क्रिएशन है, वर्क है, इनको किस में लगाओ, सीक्वेंस में लगाओ कि किसके बाद कौन सा पब्लिश्ड हुआ था। तो ये मैंने जो डेट डाली है ये किसकी है, पब्लिश डेट है। ओके, तो यहाँ फर्स्ट रहता है इनका the battle of books. यहाँ मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि बैटल ऑफ बुक्स में एक लाइब्रेरी है जिसमें बुक्स रखी हुई हैं। इसकी स्टोरी को हम बाद में अलग से भी डिस्कस करेंगे अलग वीडियो में, जो इनके मेजर वर्क रहते हैं इनके, ठीक है। तो इसमें क्या है, एक लाइब्रेरी होती है जिसमें जो बुक्स होती हैं उन मॉडर्न और एंशिएंट सोसाइटी को इंडिकेट करती हैं, उनके बारे में बैटल को शो किया है कि ये ज़्यादा बेस्ट है या वो ज़्यादा। इसमें इन्होंने बेकन और अरिस्टोटल, होरेस और इन बाकी सब जितने भी राइटर बनते हैं उनके बारे में डिस्कस किया है। सेकंड हमारा रहता है a tale of tub. A tale of tub is a comedy essay. ये क्या है, हमारा कॉमेडी रहती है जिसमें इन्होंने तीन बंदों को, तीन सोसाइटी को इंडिकेट करके दिखाया गया है कि तीन करैक्टर लिए हैं इसमें ए टेल ऑफ टब में, जो तीन सोसाइटी या हम कह सकते हैं कैथोलिक चर्च को, रोमन चर्च को और इंग्लैंड का जो चर्च है उसको इंडिकेट, प्रोटेस्टेंट को इंडिकेट करते हैं। तो ये एक इनका क्या रहता है, ये भी इनका एक सैटरिकल वर्क रहता है जिसमें इन्होंने क्या किया है, एलिगोरिकल वर्क लिखा है ये। अब नेक्स्ट चलते हैं हम ड्रिपेयर्स लेटर्स। जो थर्ड इनका वर्क रहता है वो कौन सा है, ड्रिपेयर्स लेटर्स। ये इनका वर्क पब्लिश हुआ था 1724 से 25 के बीच में इनका पब्लिश हुआ था, जिसमें इन्होंने नियर अबाउट 65 लेटर को लिखा है। कितने लेटर्स को ये मैं कह नहीं सकती कि इतने ही थे एग्जैक्ट, बाकी इसमें लेटर बहुत सारे थे। अब नेक्स्ट जो इनका रहता है gulliver's Travels, जिसको हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट इनका जो वर्क रहता है, और इसी के नाम से ये इनका निक नेम भी माना गया है गुलिवर, ठीक है, ओवेल गुलिवर, इस इनका निक नेम भी माना गया है, किसका, jonathan swift का, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अगर आप देखना चाहोगे तो मैं इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक डाल दूंगी, gulliver's Travels को आप देख लेना। Now next है मोडेस्ट प्रपोजल। ये भी इनका क्या रहा है, एसे रहा है, जो कब पब्लिश हुआ था? 1729 में पब्लिश हुआ था। Now next है, ये तो इनके मेजर वर्क रहते हैं, ये चार तो बहुत ज़्यादा बड़े वर्क हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं। अब जो आते हैं इनके माइनर वर्क, ये इनके क्या है? Minor work. A modest proposal is also most important work that published in 1729। Now next is the Examiner, published in 1710 में ये पब्लिश्ड हुआ था। इसके बाद आता है गाइस the Intelligencer. ये इंटेलिजेंसर जो इनका वर्क रहता है, ऐसे रहता है, ये इन्होंने कोलाबोरेशन में लिखा है। किसके कोलाबोरेशन में? थॉमस शेरिडन के कोलाबोरेशन में लिखा है। कब लिखा है? 1719 में, लेकिन ये अधूरा रहा, ठीक है। अब नेक्स्ट आता है ए जर्नल टू स्टीला। ये इनका पर्सनल भी हम कह सकते हैं, इन्होंने स्टीला के लिए काफ़ी पोइम्स भी लिखी हैं और ये इनका ऐसे भी रहता है, जो कब पब्लिश हुआ था? इनकी मृत्यु के बाद, पोस्ट थॉमसली ये पर पब्लिश हुआ है इनकी डेथ के बाद, क्योंकि इनकी डेथ है वो 1745 में हो चुकी थी, लेकिन ये पब्लिश कब हुआ था? 1766 में पब्लिश हुआ था गाइस। अब नेक्स्ट रहता है इनका direction of servants. Direction of servants में इन्होंने लेटर लिखे हैं। बेसिकली क्या लिखे हैं? लेटर लिखे हैं, जिनकी जो संख्या है वो इतनी ही है, 65, ठीक है। इसमें लेटर फॉर्म में है ये, क्योंकि इन्होंने बहुत बहुत ज़्यादा पंपलेटर लिखे हैं, ठीक है। अब लास्ट जो इनका रहता है वो क्या है? An essay on the fates of clergyman, ये इनका रहता है। ये हम कह सकते हैं कि क्योंकि ये भी तो एक क्लर्गीमैन ही थे बिफोर टोरी गवर्नमेंट ज्वाइन करने से पहले, ठीक है। अब हम आते हैं इनके पोइम्स के ऊपर। इन्होंने ऐसे लिखने के साथ साथ कुछ पोइम्स भी लिखी थी जो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं। First is ode to Athenian society, ठीक है। Now second is description of morning, काफ़ी अच्छी पोइम है। स्टीलाज बर्थडे, ये इनकी पर्सनल पोइम है, स्टीला से इनका लिंक रहा होगा जिसके लिए इन्होंने पोइम लिखी है, ठीक है। Now next है प्रोग्रेस ऑफ पोइट्री और प्रोग्रेस ऑफ ब्यूटी, ये इनके टू पोइम्स हैं जिनमें इन्होंने पोइट्री और ब्यूटी के बारे में लिखा है। अब नेक्स्ट रहती है पास्टरल डायलॉग, ठीक है। उससे आगे है an epistle to a lady. इससे आगे जो इनकी पोएम रहती है दी पेटसो, ये इनकी नेक्स्ट पोएम रहती है। लास्ट है वो क्या है? केनस एंड वेनेसा, ये इनकी लास्ट पोएम रहती है गाइज। मैंने ओवरऑल आपको jonathan swift के बारे में डिस्कस किया है, जो कि एक आयरिश पोइट रहते हैं और इंग्लिश पोइट और राइटर रहते हैं, जिन्होंने बेसिकली क्या लिखा है? सटायरिकल वर्क लिखा है, अपने एसेज लिखे हैं सोसाइटी के ऊपर, पॉलिटिकल या फिर हम कह सकते हैं कि उसकी जो सोसाइटी है उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा सटायर किया है, अटैक किया है। और इसीलिए ये जो हमारे ये jonathan swift हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं। इनके फ्रेंड थे अलेक्जेंडर पोप, and Thomas Gay, ये इनके फ्रेंड्स हैं काफ़ी। और जो अलेक्जेंडर पोप है इनकी डेथ हुई थी 1744 में, इनकी डेथ हुई थी। उस टाइम पे ये भी काफ़ी ओल्ड एज के ही थे, क्योंकि इनकी डेथ भी 1745 में हो गई थी उसके बाद। तो इनके काफ़ी क्लोज फ्रेंड रहे हैं। आप जानते हो कि अलेक्जेंडर पोप भी काफ़ी फेमस पोइट है और उनके साथ ये रहते हैं। ठीक है गाइस, तो I think आपको समझ भी आ गया होगा। और हम हमारी जो लिटरेचर की जो सीरीज़ है इसको बनाए रखेंगे, कंटिन्यू रखेंगे, क्योंकि इस जैसे ही कोरोना पे थोड़ी सी कमांड कसते हैं वैसे ही हमारे DSSSB के एग्ज़ाम होने वाले हैं और उसके साथ KVS का भी नोटिफिकेशन बहुत जल्द आएगा। तो गाइज मेरे साथ बने रहिए, मैं आपको कंप्लीट सीरीज़ करवाऊंगी। इसके साइड बाय साइड मैं आपको साइकोलॉजी करवा रही हूँ, हरियाणा GK basically करवा रही हूँ और उसके साथ इंग्लिश ग्रामर भी करवा रही हूँ। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करिए और इसी के साथ have a good day.